तो hello everyone, how are you? Fine. चलिए मैं भी अच्छा हूँ। लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्टार्ट किया था, क्या स्टार्ट किया था? इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि फर्स्ट क्लास में हम लोगों ने क्या क्या स्टडी किया है, उसके बाद हम इस यूनिट को आगे बढ़ाते हैं। और इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट टोटल कितने पार्टों में डिवाइडेड है? चार पार्टों में डिवाइडेड है, जिसमें पहला पार्ट जिसे नाम दिया है मैंने इंट्रोडक्शन, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये फंडामेंटल प्रिंसिपल्स इस बात को समझने के लिए कि exactly in legal terms what is a partnership. जहाँ तक हम इन सोशल टर्म्स की बात करते हैं, एक सामाजिक ढांचे बात उसकी बात करते हैं, तो उसके हिसाब से सामाजिक ताना बाना के हिसाब से पार्टनरशिप जब भी दो या दो से अधिक लोग होंगे और उनके बीच में कोई एक वेंचर चल रहा होगा, तो आम लोगों के हिसाब से वो क्या चीज़ होती है? पार्टनरशिप। लेकिन एग्जैक्टली इन लीगल टर्म्स ये पार्टनरशिप नहीं होती है unless and until all condition given under section 4 are satisfied. Section number आपको याद नहीं रखने हैं जहां तक फाउंडेशन की बात है। कॉन्सेप्ट आपके स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, कंटेंट आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। सेक्शन नहीं भी याद है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं तो बोलता रहूंगा कि ये चीज़ सेक्शन 4 में, ये चीज़ सेक्शन 5 में है, कम ही बोलूँगा अन्य, क्योंकि फा-, फा-, फाउंडेशन में ज़रूरत भी नहीं है आपको। तो सेक्शन 4 ये कहता है, अ, आपका कि पार्टनरशिप इज द रिलेशनशिप। मेरे साथ आप बोलेंगे कि partnership is the relationship, partnership is the relationship. Partnership एक रिलेशन है बिटवीन टू और मोर पर्सन, बिटवीन टू और मोर पर्सन। कौन से पर्सन हैं जिन्होंने एग्रीमेंट किया? Who have agreed, who have agreed. और एग्री का पता लगता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से, एग्रीमेंट का पता लगता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से। हु हैव एग्रीड, किस बात के लिए एग्री कर रहे हैं वो? To share the profit, to share the profit. किस चीज का प्रॉफिट आपको शेयर करने के लिए मिल रहा है? Of a business, of a business, ठीक है ना। और लास्ट लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है कि बिजनेस कौन चला रहा है, कैरिड ऑन बाय ऑल और any of them acting for all. या तो सारे लोग मिलकर चला रहे हैं या कोई एक या एक से ज्यादा व्यक्ति और लोगों के बिहाफ पर मिलकर चला रहा है। तो इस पूरी डेफिनेशन को मैंने अलग-अलग पार्टों में तोड़ा है। अगर आप देखेंगे, जब आप पेपर में लिखेंगे तो ऐसे बुलेट फॉर्म की जरूरत नहीं है, आपको पूरा एक सेंटेंस फॉर्म में लिखना है। बुलेट फॉर्म में जो तोड़ा गया है वो इसलिए तोड़ा गया है कि आपको मैं एम्फसाइज करा सकूं कि हर बुलेट फॉर्म जो है एक अपने आप में एक कंडीशन लेके चल रहा है। क्योंकि जब एक डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, जो अभी तक आप ट्वेल्थ लेवल तक डायरेक्ट क्वेश्चन की ज़्यादा रहता है, रट रटा के भी चल जाता है। बच्चों से, बच्चों के काफ़ी अच्छे अच्छे नंबर आते हैं, नाइनटीन में नंबर आते हैं, लेकिन अगर बच्चों से कुछ घुमा के क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो वो ब्लैंक हो जाते हैं। तो केस स्टडी सोल्व वही बच्चा कर पाएगा जिसने एक एक लेटर को, एक एक वर्ड को अच्छी तरह से समझ रखा होगा, उसकी इंपॉर्टेंस समझ रखी होगी। तो मैं कल की क्लास में सब समझा चुका था कि दो या दो से अधिक मिनिमम टू हैं, लेकिन अधिक कितने हैं, मैक्सिमम फिफ्टी। लेकिन ये जो मैक्सिमम फिफ्टी है कहाँ पर गिवन है? INDIAN PARTNERSHIP ACT में गिवन नहीं है। अगर आपसे कोई ओरिजिन सोर्स पूछे कि exactly maximum number of partners की संख्या आ, कौन सा सेक्शन बताता है, तो that is 464 of the companies act 2013। वो हमारे कोर्स में है भी, तो हम और डिटेल में पढ़ लेंगे उस सेक्शन को। तो section 464 of the company act 2013 talks about maximum number of partnership. Agreed का मतलब क्या है कि विदाउट एग्रीमेंट uh, uh, कोई पार्टनरशिप एग्जिस्ट नहीं कर सकती। भाई भाई भी पार्टनर नहीं हो सकते जब तक कि वो अलग से एक एग्रीमेंट ना करें। ऐसा नहीं होता कि एक फादर हैं और एक फादर के चार बच्चे हैं और फादर की डेथ होने के बाद चारों बच्चों को वो उनका व्यवसाय जो है उन्हें इनहेरिटेंस में मिल जाता है, उत्तराधिकार में मिल जाता है, और चारों बच्चे जो चारों बेटे हैं वो अच्छे तरीके से उस बिजनेस को मैनेज करते हैं। लेकिन क्या कानून की नज़र में वो पार्टनर है? The answer is no. समाज की नज़र में वो पार्टनर हो सकते हैं, लेकिन कानून की नज़र में पार्टनर नहीं है, क्योंकि उन्होंने कोई एग्रीमेंट नहीं किया। इसके लिए एक जो गोल्डन लाइन चलती है, अगर, अगर आप पेपर में लिखेंगे और वो पंच लाइन लिखेंगे तो इम्पोर्ट मतलब एक आंसर का स्टाइल बदल जाता है। और वो लिख भी रखी है मैंने कि partnership arises not from status but out of agreement, यानी कि पार्टनरशिप जो अराइज होती है वो एग्रीमेंट से अराइज होती है, ना कि स्टेटस से अराइज होती है। स्टेटस का तो मतलब क्या है कि एक फादर के जब चार बच्चे हैं वो चारों बच्चे उससे संभाल रहे हैं, तो वो एक स्टेटस हो गया कि एक पर्टिकुलर फैमिली का आप हिस्सा हैं, ठीक है ना। तो पार्ट रिलेशनशिप और partnership arises from contract not from status. आपको दिख भी रहा होगा, रिलेशनशिप और partnership arises from contract not from status, ठीक है ना। तो इस लाइन को अच्छी तरह समझने की जरूरत है कि पार्टनरशिप का जो रिलेशनशिप है वो एग्रीमेंट से अराइज होता है, ना कि स्टेटस से अराइज होता है। एक हस्बैंड वाइफ लाइफ पार्टनर हो सकते हैं, लेकिन बिजनेस पार्टनर होने के लिए उनमें भी एग्रीमेंट होना जरूरी होता है। Is it clear? Next जो एसेंशियल कंडीशन है that is the business. ये मैं पुराना रिवाइज करा रहा हूं आपको, जो पिछली क्लास में मैं करा चुका हूं। तो बिजनेस होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर कोई एक्टिविटी, कोई वेंचर अगर बिजनेस की कंडीशन को सेटिस्फाइड नहीं करता है तो बाकी कंडीशन सेटिस्फाइड होने के बाद भी दो लोग पार्टनर नहीं कहलाए जा सकते। मेनी टाइम्स ऐसा होता है कि आपको कोई अवसर मिला, एक अपॉर्चुनिटी मिली, दो या दो से अधिक लोगों ने उस अपॉर्चुनिटी में साझा किया और जो प्रॉफिट हुआ उसे आपस में बांट लिया। लेकिन अगर वो एक्टिविटी, वो, जो वेंचर आपने किया वो बिजनेस की अवधारणा के प्रिंसिपल को पूरा नहीं करता है, बिजनेस की डेफिनेशन को वो पूरा नहीं करता है, बिजनेस की definition is not given under the INDIAN PARTNERSHIP ACT, तो हम जो नॉर्मल, एक विचारधारा होती है बिजनेस जब भी आप करते हैं कि, प्रॉफिट कमाने के उद्देश्य से करेंगे और एक सोची समझी रणनीति के तहत आप करेंगे, ठीक है ना। सपोज कीजिए आपके हाथ में ये बैग है जो आप बैग लेके आए हैं और आपके, आपने सपोज कि पाँच सौ रुपये का लिया और आपके फ्रेंड को ही पसंद आ गया, आपने कहा यार मुझे दे दे, और आपको लगा यार ये खुद ही मांग रहा है तो प्रॉफिट कमाने का अच्छा मौका है, मैं सात सौ रुपये बता देता हूँ। आपने सात सौ रुपये बताए और उसने सात सौ रुपये में भी ले लिया और आपने दो सौ रुपये का प्रॉफिट कमा लिया। क्या ये कहा जाएगा कि आपने बिजनेस किया? आंसर is no. ये एक अवसर मिला, ये एक क्या मिला आपको, अपॉर्चुनिटी मिली और आपने उस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा लिया। तो एक्टिविटी तो ये भी है, मैं ये नहीं कह रहा कि एक्टिविटी नहीं, एक्टिविटी है, लेकिन हर एक्टिविटी वो बिजनेस हो ऐसा जरूरी नहीं है। तो अगर कोई अपॉर्चुनिटिक एक्टिविटी दो या दो से अधिक लोगों ने की और उसमें प्रॉफिट कमा लिया, उसमें शेयरिंग करी प्रॉफिट की, लेकिन वो बिजनेस की जो प्रिंसिपल्स होते हैं, जो डेफिनेशन परिभाषा होती है बिजनेस की, उसकी कंडीशन को सेटिस्फाइड नहीं करता है, तो भी ये नहीं कहा जा सकता कि there is a partnership between two और more person. Is it clear? Next जो कंडीशन है that is the sharing of profit. तो ये बहुत जरूरी है और ये मैंने बताया आपको कि sharing of profit and loss नहीं है। पेपर में कभी भी बच्चे अगर ये समझे ना तो जल्दीबाजी में क्या लिख के आते हैं, sharing and profit and loss. Profit and loss, loss share करना जरूरी नहीं है एक पार्टनर होने के लिए। वो एक अलग बात है, मैंने कहा जरूरी नहीं है, आप एडिशनल रिक्वायरमेंट कुछ भी सेटिस्फाइड कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये कह देते कि sharing of profit and loss, तो इसका मतलब है कि जो जो लोग प्रॉफिट और लॉस शेयर दोनों करते हैं वही पार्टनर हो सकते हैं। लेकिन आपने देखा होगा प्रैक्टिकली कि बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो खाली प्रॉफिट शेयर करते हैं, लॉस शेयर नहीं करते, लेकिन वो भी पार्टनर माने जाते हैं। क्लियर होगी बात ये? क्लियर। म्यूचुअल एजेंसी, और हाँ ये शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट एक प्राइमा फेसी एविडेंस है, कंक्लूसिव एविडेंस नहीं है। एविडेंस के दो तरीके होते हैं, प्राइमा फेसी और कंक्लूसिवनेस। प्राइमा फेसी का मतलब होता है प्रथम दृष्टिया, यानी कि देख के एक विचार आपके मन में क्या आता है उसे कहा जाता है प्राइमा फेसी। और एक होता है कंक्लूसिवनेस। कंक्लूसिवनेस बोले तो कि जिसकी कोई काट नहीं हो, जो पक्का सबूत हो। तो दो या दो से अधिक व्यक्ति अगर प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं तो देख के ऐसा लगता है कि हाँ ये पार्टनर हो सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है। जरूरी कब होगा? जब ये पांचों की पांचों कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी। अगर एक भी कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं है तो आप पार्टनर नहीं माने जाओगे। क्लियर है? एक तरह से जितने भी एलिमेंट हैं सब प्राइमा फेसी हैं, कंक्लूसिव कोई भी नहीं है। कंक्लूसिवनेस क्या है? जब पांचों के पांचों एलिमेंट सेटिस्फाइड हो। आप सीए फाउंडेशन में पास होने के लिए क्या रिक्वायरमेंट है? मिनिमम 40% ईच सब्जेक्ट। मैंने आपके नंबर पूछने शुरू करे, आपने बता दिया अलग अलग कि सब सब में चालीस से ऊपर है, तो लग रहा है कि आप पास हो, लेकिन जरूरी नहीं है, क्योंकि हो सकता है आपका एग्रीगेट ना बना हो। समझ आ रही है बात आपके? मैंने आपसे टोटल पूछा कि आपका टोटल कितना है, आपने कहा 240, लग रहा है 400 में दो चाहिए, पचास परसेंट से ऊपर है, आप शायद पास हो। लेकिन जब मैंने इंडिविजुअल सब्जेक्ट के नंबर पूछे आपसे और एक में आपके 35 निकल गए, तो इसका मतलब अभी भी आप पास नहीं हो। तो शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट एक प्राइमा फेसी एविडेंस है, ना कि एक कंक्लूसिव एविडेंस है। क्लियर हो गई बात? कोई भी डाउट तो बता दीजिएगा। म्यूचुअल एजेंसी मैंने कल भी बताया था आपको कि म्यूचुअल एजेंसी होती है कि एक व्यक्ति का अगर काम है दूसरा व्यक्ति उसे कर रहा है, तो जिस व्यक्ति का वर्क होता है उसे कहा जाता है प्रिंसिपल, और जो कर रहा है उसे कहा जाता है आपका एजेंट। ठीक है ना? तो ये मैंने एक एग्जाम्पल लेके बताने की कोशिश की थी। तो एक राम है, राम का एक हाउस है, वो अपने घर को किराए पर देना चाहता है और वो इसके लिए श्याम जो कि प्रॉपर्टी डीलर है उसकी सर्विसेज को हायर करता है कि श्याम मेरे लिए कोई टेनेंट ढूंढ के लाओ। तो राम का काम है, राम का घर है तो राम को ही तो किराएदार ढूंढना है। तो राम एक प्रिंसिपल होगा और जो श्याम होगा वो क्या होगा, बेसिकली एक एजेंट होगा। तो जो भी काम एजेंट करेगा उसके लिए राम जिम्मेदार होता है। जो भी श्याम श्याम काम करेगा उसके लिए राम जिम्मेदार होगा। अगर श्याम ने किसी टेनेंट से एडवांस रिसीव कर लिया और एग्रीमेंट कर लिया कि ठीक है ये घर आपका इतने किराए पर, तो कल को राम मुकर नहीं पाएगा। ये ही माना जाएगा कि वो एग्रीमेंट टेनेंट से किसने किया है, श्याम ने नहीं करके राम ने किया है। ये तभी है अगर राम और श्याम के बीच में प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप हो। सपोज कीजिए मेरे और आपके बीच में प्रिंसिपल एजेंट का रिलेशनशिप नहीं है, आपने मेरी प्रॉपर्टी को किराए पे दे दिया, तो क्या मैं उसके लिए जिम्मेदार हूं कि सर मैंने तो दे दिया, आप ये किराया पकड़ो, आ, तो क्या किराएदार मुझसे लड़ाई झगड़ा कर सकता है इस बात के लिए कि जी आपके बिहाफ पर कोई और प्रॉपर्टी आपकी किराए पर दे गया? नहीं कर सकता। लेकिन अगर मैं किसी तरह से आपको एजेंट बना लूं और आपको जिम्मेदारी सौंपूं और तब ये आप काम करो, तब मैं उसके लिए जिम्मेदार हूं। यानी कि प्रिंसिपल ऑफ एजेंसी में आ, एक प्रिंसिपल रहता है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी में एक प्रिंसिपल रहता है कि act done by the agent is treated as act done by the principal. यानी कि जो काम एजेंट के द्वारा किए जाते हैं वो इस तरीके से ट्रीट किए जाते हैं जैसे वो राम ने यानी कि प्रिंसिपल ने ही किए हों। तो यहां पर क्या प्रिंसिपल लगता है बेसिकली? यहां पर प्रिंसिपल लगता है आपका म्यूचुअल एजेंसी, यानी कि हर पार्टनर एक एजेंट भी है एज वेल एज वो आ, वो प्रिंसिपल भी है। एजेंट इस वजह से है कि अगर तीन पार्टनर है, सपोज कीजिए मैं आपके सामने लिख रहा हूं ए बी सी, तो एजेंट है यानी कि act done by the agent यानी कि ए के द्वारा, act done by the A is treated as act done by the B and C, यानी कि जो ए ने जो भी डिसीजन ले लिए उसके लिए बी और सी लाइबल होंगे। तो यानी कि ये एजेंट है, ये प्रिंसिपल हो गए। लेकिन आप प्रिंसिपल भी हो, क्यों? क्योंकि act done by the B and C उसके लिए ये माना जाएगा ए ने किया है। तो हर पार्टनर क्या है, एजेंट भी है और एज वेल एज प्रिंसिपल भी है। क्लियर बेटा? कोई डाउट हो बता दीजिए इसमें। चलिए अब बात आती है पार्टनरशिप में पार्टनर कौन है, फर्म किसे कहते हैं, फर्म नेम किसे कहते हैं। पार्टनर जो इंडिविजुअली हैं उन्हें पार्टनर कहा जाता है, ए बी सी ये पार्टनर है। कलेक्टिवली क्या कहेंगे, तीनों को एक साथ क्या कहेंगे, फर्म। जैसे मैं अगर कहूं कि आपके पेरेंट्स कितने हैं तो क्या बोलेंगे आप? दो नहीं एक, बदतमीज, दो पेरेंट्स होते हैं। तो लोग दो हैं उसमें, लोग दो हैं। इसी बात को तो समझाने की मैं कोशिश कर रहा हूं इस उदाहरण से। आप ये नहीं कह सकते कि दो पेरेंट्स हैं मेरे, पेरेंट्स एक ही हैं, क्योंकि कंबाइंड जब बोला जाएगा उन्हें पेरेंट्स, मम्मी पापा अलग अलग बोला जाएगा। तो मैं यही अंतर समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि पार्टनर ए बी सी हैं, लेकिन जब कंबाइंड बोला जाएगा तो उन्हें क्या बोला जाएगा, फर्म। फर्म, और जिस नाम से वो काम करते हैं उसे कहा जाता है फर्म नेम, जिस नाम से वो काम करते हैं। कई बार होता है ना, आपका घर है, आपने एक नाम लिखवा दिया उसका, दिस विला, ये विला, वो विला, ठीक है ना, ड्रीम हाउस, तो उसे क्या कहा जाता है, फर्म नेम। तो पढ़ लेते हैं एक बार, सिंपल सी बात है। Person who have entered into partnership with one another are called individually partner and collectively a firm, and the name under which their business is carried on is called the firm Name. Clear? अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अब चलने वाला है आपका, this is concept of registration under the PARTNERSHIP ACT. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, अ, पार्टनरशिप का, और इनवेरिएबली, अ, क्वेश्चन आते रहते हैं इससे। रजिस्ट्रेशन क्या होता है? अभी जैसे आप सीए में एंटर ही हुए हैं आफ्टर ट्वेल्थ, तो सीए में भी एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, तो आप समझ सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन क्या है कि कुछ डिटेल्स हैं, एक, अ, जहाँ पर, अ, जो अथॉरिटी है, अ, जो अगर आपको सीए करना है तो ICAI is the proper authority. तो आईसीएआई ने एक फॉर्म निकाला हुआ है, एक फीस निकाली हुई है, आप उस फॉर्म को भर के डॉक्यूमेंट को सबमिट करा के अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? अ, रजिस्ट्रेशन। क्यों कराने की जरूरत पड़ती है कि जो अथॉरिटी है उसे पता तो लग जाए कि कौन-कौन लोग सीए करने, अ, करना चाहते हैं, उन्हें क्या व्यवस्था बनानी है उन बच्चों के लिए, कितना स्टडी मटेरियल छापना है, क्या, अ, कितने सेंटर उन्हें एलोकेट करने हैं। तो बिना रजिस्ट्रेशन के लिए तो, अ, कुछ भी संभव नहीं है। तो ऐसे ही क्या फर्म का रजिस्ट्रेशन किसी गवर्नमेंट अथॉरिटी के पास कराना जरूरी है? जैसे अगर आप सीए करना चाहते हो और मैं कहूँ कि क्या सीए करने के लिए आईसीएआई के पास रजिस्ट्रेशन जरूरी है या कोई भी ऐसी बिना रजिस्ट्रेशन के भी सीए कर सकता है? बताइए क्या जवाब होगा आपका? जरूरी है रजिस्ट्रेशन या नहीं है? तो बोलिए जरूरी है। अब बात यह आती है कि क्या आप फर्म, एक पार्टनर फर्म में अपना बिजनेस चला रहे हैं, तो क्या इसका रजिस्ट्रेशन जरूरी है? The answer is no. Law makers ने रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं बनाया है, लेकिन डिजायरेबल बनाया है। कंपलसरी अगर कोई चीज होती तो इसका मतलब है बिना उसके आप कर ही नहीं सकते थे। एक है डिजायरेबल। डिजायरेबल का मतलब है अच्छा होगा अगर आप रजिस्ट्रेशन करा लें, नहीं तो उसके कुछ नुकसान आपको भुगतने पड़ सकते हैं। अगर आपको नुकसान की चिंता है तो आप करा लीजिए, अगर आपको लगता है उन नुकसान की मुझे चिंता है ही नहीं तो मत कराइए। समझ आ रही है बात? जरूरी नहीं है। तो पढ़ते हैं, registration means getting the partnership registered with the registrar of firm of the area in which the place of business of the firm is situated or proposed to be situated. यानी कि रजिस्ट्रेशन का मतलब है getting the partnership registered with the registrar of firm.
उस एरिया के रजिस्ट्रार ऑफ द फर्म के पास आपको अपने डॉक्यूमेंट, आपको एक फीस जमा करानी पड़ेगी, जहां पर आपका प्लेस ऑफ बिजनेस क्या है, सिचुएटेड है या सिचुएटेड होने वाला है, सिचुएटेड है या प्रपोज्ड टू बी सिचुएटेड है। दोनों में अंतर समझ में आता है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन जरूरी नहीं है। आपने सोचा कि यार क्यों, अ, एक, एक सिस्टम के अंदर हम एंटर होते हैं, अभी ज़्यादा पैसा भी नहीं है, हम बिना रजिस्ट्रेशन के चालू करते हैं अपने बिजनेस को, लेकिन बाद में आपको लगा या कुछ नुकसान उठाने पड़ रहे हैं रजिस्ट्रेशन के बिना, तो आपने कहा कि, अ, हम रजिस्ट्रेशन करा ही लेते हैं। तो जहां पर आपका बिजनेस सिचुएटेड है उसके रजिस्ट्रार के पास का मतलब है आपका बिजनेस पहले शुरू हो चुका है और आप बाद में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं। और एक है प्रपोज टू बी सिचुएटेड, इसका मतलब क्या है कि आप पहले से ही तरीके से काम करना चाह रहे हैं, यानी कि जहां अभी आपने बिजनेस शुरू भी नहीं करा, उस जगह जहां पर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, propose to be situated, propose to be का मतलब जहां चाहते हैं उस एरिया के रजिस्ट्रार के पास आप अपना रजिस्ट्रेशन कराइए। सर क्या मतलब हुआ उस एरिया के? आप यूपी में रहते हैं, आईसीएआई, अ, जो है पूरे इंडिया में फैला हुआ है, कानपुर भी इसकी ब्रांच है, चंडीगढ़ भी ब्रांच है, दिल्ली में तो सेंट्रल भी है। क्या आप रजिस्ट्रेशन दिल्ली में करा सकते हैं? यूपी के एड्रेस से नहीं करा सकते। होता क्या है कि एरिया बटे हुए हैं कि आपका रेसिडेंशियल एड्रेस कहाँ का है, वहां पे रेसिडेंशियल एड्रेस, यहां पर क्या होता है बिजनेस एड्रेस, कि आप अपना बिजनेस कहाँ कराना चाहते हैं। माना मेरठ में आप बिजनेस कराने की सोच रहे हैं, करने की सोच रहे हैं, तो बे-, मेरठ आसपास जो भी देहात लगते होंगे, ग्रामीण इलाके लगते होंगे, तो उसका एक एरिया बना रखा होगा कि रजिस्ट्रार ऑफ फर्म ये है, ठीक है ना। आप कानपुर की साइड चले जाएं और आप चाहें कि कानपुर में अपना बिजनेस खोलना चाहता हूं, लेकिन मैं मेरठ में रजिस्ट्रेशन कराना चाहता हूं, वो संभव नहीं है। तो एरिया बांट रखे होंगे ना कि ये रजिस्ट्रार ऑफ फर्म है लखनऊ का, ये रजिस्ट्रार ऑफ फर्म है कानपुर का, ये रजिस्ट्रार ऑफ फर्म है मेरठ का, ये रजिस्ट्रार ऑफ फर्म है आपका मुरादाबाद का। अब उनके फिर ये बांट रखे होंगे कि मेरठ के अंदर क्या-क्या इलाके लगते हैं, डोमिसाइल बांट रखा होगा। तो प्लेस समझ में आपका आता है आपके कि रजिस्ट्रार ऑफ फर्म कौन से वाले, हमें कोई याद नहीं करना ये चीजें, केवल अंडरस्टैंड करनी है कि ईच एंड एवरी वर्ड का, ईच एंड एवरी लाइन का मीनिंग क्या है। अगर आपने एक एक चीज अंडरस्टैंड कर रखी है तो बहुत ईजी हो जाता है आपके लिए चीजों को क्रैम करना और उसे, अ, लिखना, ठीक है। अब एक बच्चा आप ही हैं, sir is the registration of firm compulsory? That the answer is no. Time of registration, देखिए टाइम उसका होता है जो चीज कंपलसरी है।
जो चीज कंपलसरी नहीं कभी भी करा लीजिए, यानी कि बिजनेस शुरू होने से पहले करा लीजिए, बिजनेस शुरू होने के बाद करा लीजिए। तो time of registration, since the registration of firm is not compulsory, it can be effected at any stage, that is at the time of its formation और at any time thereafter. Clear हो गई बात ये आपके। चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इफेक्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन, या अगर आप नहीं कराएँगे तो कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ नॉन रजिस्ट्रेशन। सबसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। डायरेक्ट क्वेश्चन भी और इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी इससे बार-बार पूछे जाएँगे। देखिए रजिस्ट्रेशन जरूरी नहीं है, हम सब पर क्या है। अब खास तौर से भारत में जब तक कोई चीज जरूरी नहीं होती, चाहे आपके लिए कितना भी, अ, फायदेमंद है वो, हम वो काम नहीं करते। हेलमेट अगर गवर्नमेंट फाइन ना लगाए जब तक कि दोपहिया वाहनों को हेलमेट पहनना जरूरी है, सबको पता है कि यार कभी भी ऐसी घटना घटित हो सकती है, कोई अपने हाथ में थोड़ी दुर्घटना कोई करना थोड़ी चाहता है, एक्सीडेंट कोई करना थो-, थोड़ी चाहता है, हो जाता है। और उस समय हेलमेट बहुत सारे केसेस में आपका जीवन बचा सकता है, लेकिन तब भी नहीं लगाते कि बाल खराब हो जाएँगे। जीवन से ज्यादा जरूरी लोगों को अपनी अपीयरेंस के ऊपर है कि बाल खराब नहीं होने चाहिए। समझ आ रही है बात? इवन गाड़ी में तो चलो बा-, बाल भी खराब नहीं होते, सीट बेल्ट ही लगानी पड़ती है, वो भी नहीं लगाते। दिल्ली में तो आप लगा लोगे क्योंकि दिल्ली में सख्त तरीके से उस नियम को फॉलो किया जाता है, आपको पता है जुर्माना लगेगा। जुर्माने के डर से आप लगाते हैं, आप अपने जीवन बचाने के लिए वो सीट बेल्ट या हेलमेट नहीं पहनते हैं। यानी कि एक हजार रुपया दो हजार रुपये की ज्यादा चिंता है, आपकी लाइफ चली जाए उसकी ज्यादा चिंता नहीं है। तो गवर्नमेंट को भी ये वाली माल-, बात मालूम है कि हमने जरूरी तो नहीं बना रखा। अब जब जरूरी नहीं बना रखा तो कौन कराएगा? तो इनडायरेक्टली उन्होंने कुछ इफेक्ट बता रखे हैं, इफेक्ट ऑफ नॉन रजिस्ट्रेशन। अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कराएँगे तो क्या प्रभाव पड़ सकता है? अगर आपको उन प्रभावों से डर लगता है तो आप कराइए, और अगर आपको उन प्रभावों से डर नहीं लगता है तो मत कराइए, डिजायरेबल है। समझ आ रही है बात? गुटखा खाने पर कोई पाबंदी नहीं है, शराब पीने पर कोई पाबंदी नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट को इससे रेवेन्यू मिलता है। लेकिन इनडायरेक्टली उसने कि आप एडवर्टाइजमेंट देंगे, गुटखा का जो पैकेट होगा उस पर आपको ऐसे ऐसे इमेजेस बनानी है जिससे लोग डर के ना खाएँ। तो अगर आपको वो लगता है डर तो आदमी नहीं खाएगा, अदरवाइज कोई फाइन, कोई वैसी कोई दिक्कत तो है नहीं गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि गवर्नमेंट को भी रेवेन्यू मिलता है इस चीज से। तो क्लियर हो गई बात ये। तो registration of firm is not compulsory but indirectly by creating certain liabilities also termed as effect of non registration under section 69, मत याद कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। From which unregistered firm suffers, the law has made the registration of the firm desirable. The effect of non registration of the firm are as follows. अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कराएँगे तो क्या प्रभाव पड़ सकता है, वो ध्यान से समझने की बात है। पहला इफेक्ट जो है, no suit by a partner against the firm और एनी अदर पार्टनर, यानी कि अनरजिस्टर्ड फर्म का कोई भी पार्टनर फर्म के खिलाफ और दूसरे पार्टनर के खिलाफ मुकदमा नहीं कर सकता है। देखिए क्या होता है कि जब भी दो या दो से अधिक लोग होंगे, डिस्प्यूट होना लाजमी है, आपस में अनबन होना लाजमी है। क्लियर है? अनबन के दो तीन तरीके होते हैं सुलझाने के, प्यार मोहब्बत से, कभी तुम समझ गए कभी हम समझ गए। इसके अलावा दादागिरी से कि एक पार्टी उसमें ज़्यादा दबंग है तो उसने दूसरे को दबा लिया। और तीसरा तरीका है by the court of law, यानी कि कोर्ट में ये तो नहीं चलता कौन दबंग है कौन कमजोर पक्ष है, कोर्ट में तो उचित और अनुचित चलता है कि कानून की नज़र में क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। अब तीन पार्टनर थे, माना ए बी सी, तीनों ने one is to one is to one का रेशियो डिसाइड किया। एक साल बीतने के बाद फर्म को 10 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ। बी और सी आपस में मिल जाते हैं और कहते हैं यार ए को अगर नहीं देते उसका हिस्सा क्या करेगा, दो ल-, दो लोगों से लड़ तो नहीं सकता ये, और हम तो वैसी ताकतवर हैं, ये तो कमजोर है। ए के पास क्या तरीका है, ए के पास क्या तरीका अपने प्रॉफिट को लेने का, कोर्ट में जाना। या तो आप ताकत रखते हैं, अगर ताकत नहीं रखते तो दूसरा तरीका है कोर्ट में जाने का। तो यही लिखा हुआ है कि अगर आप अनरजिस्टर्ड हैं तो कोई भी पार्टनर दूसरे पार्टनर पर मुकदमा नहीं कर सकता। ये नुकसान है, ये क्या है, नुकसान है। अब नुकसान या फायदा, क्योंकि देखिए लो पढ़ रहे हैं आप, सही या गलत दोनों बातें पढ़नी पड़ेंगी आपको अगर आप प्रैक्टिकली पैसा कमाना चाहते हैं। जहां तक एकेडमिकली मैंने पढ़ा दिया आपको, नंबर मिल जाएँगे इस चीज से, लेकिन प्रैक्टिकली अगर पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको उसका मिसयूज भी पता होना चाहिए।
एक अपराधी आपके पास आता है, वकील बन गया माना, एक अपराधी आपके पास आता है, जी मैंने ये अपराध करा है, आप अपनी फीस बताइए, मुझे बचाइए। क्या आप ये कहोगे कि ये अपराध करा है तो सजा तो काटनी पड़ेगी? आपको तो अपना दिमाग लगाना है ना, कानूनन क्या रास्ते हैं उसे बचाने के, कानूनन, तभी तो पैसा कमा पाओगे। एम आई राइट और रॉन्ग? तो अगर आपको पैसा कमाना है तो थोड़ा सा प्रैक्टिकल एक्सपोजर भी जाना पड़ेगा, खाली इससे काम नहीं चलेगा कि जी कानून ये कहता है। अब कानून भी रह जाए, सपोज कीजिए ए बी सी, अगर आप दबंग हैं, अगर आप प्रैक्टिकली पार्टनरशिप में एंटर होने जा रहे हैं और आपको पता है दूसरा पक्ष आपके मुकाबले कमजोर है, तो आप क्या कहेंगे, रजिस्ट्रेशन कराओ या ना कराओ? मत कराओ, क्योंकि वो आ, लड़ सकता नहीं आपसे, आप कोर्ट में जा नहीं सकता। और लेकिन अगर आप एक ऐसी जगह पार्टनरशिप बनने जा रहे हैं जहां आप कमजोर हैं दूसरा पक्ष, तो कभी भी बिना रजिस्ट्रेशन के पार्टनर मत बनिएगा। तो लो का फायदा स्थितियों को देखते हुए, स्थितियों को समझते हुए अपने अपने हिसाब से लेना है, उसमें सही गलत कुछ नहीं है। दूसरा आदमी अगर बेवकूफ है तो हम गलत नहीं हो जाते इस चीज से, हमें अपना इंटरेस्ट सोचना है, दूसरे को अपना इंटरेस्ट सोचना है, बात खत्म। तो अगर आप दबंग हैं तो कोशिश करो रजिस्ट्रेशन ना हो, हमेशा आपकी चलेगी, कोर्ट उसकी सहायता करेगी नहीं, वैसे लड़ सकता नहीं वो आपसे। और अगर आप कमजोर हैं तो ये गलती कभी मत कर लीजिएगा। अब एक लाइन और, a partner of an unregistered firm can not file issue. A partner of an unregistered firm, a partner of an unregistered firm can not file issue against the firm और any partner of the firm. जो पार्टनर है अनरजिस्टर्ड फर्म का वो मुकदमा नहीं कर सकता। किसके खिलाफ मुकदमा नहीं कर सकता? फर्म के खिलाफ और any partner of the firm के खिलाफ। अब आप मेन चीज देखिएगा, to enforce, to enforce any right arising from the contract, to enforce any right, to enforce यानी कि एनफोर्स का मतलब होता है पालन करवाना। जरा कोर्ट क्यों जाते हो कि जी जो हमारा अधिकार है दूसरे की लाइबिलिटी है उसे पूरा करवाया जाए, उसे पालन करवाया जाए। टू एनफोर्स एनी राइट, अधिकारों का, आपका जो अधिकार है दूसरा आदमी अपनी लाइबिलिटी को पूरा करे और मेरे अधिकारों को सुनिश्चित करे, तो उन चीजों के लिए कौन से अधिकार जो अराइजिंग फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्ट है, इस बात को ध्यान रखिएगा, जो अराइजिंग फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्ट है। बी और सी दबंगई दिखलाते हुए आपके साथ मारी, मारपीट कर देते हैं, गाली गलौज कर देते हैं, फर्म रजिस्टर्ड नहीं है, तो क्या ए फाइल कर सकता है मुकदमा बी और सी के खिलाफ?
आप कह रहे हैं नो, the answer is yes, कर सकता है। समझिए लीगल वर्ड को, एराइजिंग फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्ट, उन अधिकारों की रक्षा के लिए मुकदमा नहीं हो सकता जो कॉन्ट्रैक्ट करने से आए हैं। मार पिटाई कोई आपके साथ कर दे तो क्या इसके लिए भी आप पहले कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि अगर तुमने ऐसा करा तो मैं मुकदमा कर दूँगा? लेकिन ए बी सी आपस में पार्टनर हैं, उन्हें one is to one is to one का प्रॉफिट मिलना है। ये one is to one is to one का प्रॉफिट कैसे डिसाइड हुआ होगा? एग्रीमेंट करके, क्योंकि ये थ्री टू वन का भी हो सकता था, वन टू थ्री का भी हो सकता था। ये जो भी है ये एग्रीमेंट करके तो डिसाइड हुआ, बिना उसके तो नहीं हुआ। अगर ये पार्टनर नहीं भी है, चलिए बी और सी मार पिटाई कर देते हैं के साथ, तो क्या ये मुकदमा नहीं कर सकता? यानी कि एक पार्टनर दूसरे पार्टनर पर मुकदमे अभी भी कर सकता है, लेकिन किन चीजों की रक्षा के लिए? जो other than arising out of the contract है। तो ये तो समझना पड़ेगा ना आपको कि क्या चीज कॉन्ट्रैक्ट करने से आती, कौन सी चीज कॉन्ट्रैक्ट करने से नहीं आती। बी और सी ने एक बच्चे को गोली मार दी तो क्या ये मुकदमा नहीं करेगा? क्या इस चीज के लिए भी आपको पहले एग्रीमेंट करना पड़ता है? तो हर अधिकार कॉन्ट्रैक्ट से नहीं आता। मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मेरी ड्यूटी है, मैंने आप आपसे आपने रजिस्ट्रेशन करा दिया, आ, मेरी ड्यूटी है कि मैं आपको सीए FOUNDATION का पढ़ाऊँगा। ये चीज कैसे आई? एग्रीमेंट करके। क्या जो भी बच्चा सीए कर रहा है क्या सबके लिए मेरी जिम्मेदारी है? नहीं है, केवल उन बच्चों के लिए जिम्मेदारी जिनका मेरे से कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। ये, ये जो पढ़ने पढ़ाने का अधिकार है ये एग्रीमेंट करके आया है, लेकिन और बहुत सारे अधिकार होंगे जो अदर देन एग्रीमेंट से भी आएँगे। उनके लिए कोई एग्रीमेंट की जरूरत थोड़ी पड़ती है, वो तो भारतीय संविधान या अलग-अलग जो क्रिमिनल लॉ हैं वो आपको देते हैं। पिटाई का, गाली गलौज का, अपनी सुरक्षा करने का अधिकार, ये संवैधानिक, इंडियन पेनल कोड, इस तरह के लॉ से आते हैं। इसके लिए कोई कॉन्ट्रैक्ट की जरूरत थोड़ी पड़ती है। तो इस बात को समझिएगा। केस स्टडी में यही तो चीज इंपॉर्टेंट होती है कि किस वर्ड को आपको उठाना है, एग्जैक्टली किस वर्ड से, किस लाइन से क्वेश्चन आया है। Clear? For example, if a partner of unregistered firm is not paid his share of profit, he cannot claim it through the court. अगर एक पार्टनर जो अनरजिस्टर्ड फर्म का है उसे उसका हिस्सा नहीं दिया जा रहा है तो वो उसे कोर्ट की मदद से प्राप्त नहीं कर सकता। Section 69 subsection 1 prohibit, prohibit का मतलब मना करता है, the institution of civil suit not the criminal suit. Civil suit का मतलब होता है जो एग्रीमेंट करने से आते हैं, क्रिमिनल का मतलब क्या होता है जो बिना एग्रीमेंट के भी आपको एक संविधान अधिकार देता है। क्लियर है?
कोई डाउट, कोई परेशानी हो तो बता दीजिए। Section 69 subsection 1 prohibit the institution of civil suit and not the criminal suit. Civil suit को मना करता है, क्रिमिनल सूट को मना नहीं करता है। Clear? Next, no suit by firm against the third party, यानी कि अगर आप अनरजिस्टर्ड फर्म हैं तो आप थर्ड पार्टी के खिलाफ भी मुकदमा नहीं कर सकते। लेकिन जितना बोला है लॉ में, जब आप पढ़ें, जितना बोला गया उतना ही पढ़ें। मैंने ये नहीं कहा कि थर्ड पार्टी मुकदमा नहीं कर सकती, मैंने कहा कि आप थर्ड पार्टी के खिलाफ मुकदमा नहीं कर सकते। इसमें भी arising out of the contract ही है। आपने उधार माल बेच दिया और डेटर आपका पैसा नहीं दे रहा है, तो आप उसे कोर्ट में नहीं घसीट सकते क्योंकि आप अनरजिस्टर्ड हैं। लेकिन आपने उधार माल खरीदा तो क्रेडिटर आपके खिलाफ मुकदमा कर सकता है, चाहे आप रजिस्टर्ड हैं चाहे आप अनरजिस्टर्ड हैं। क्लियर? चाहे आप रजिस्टर्ड हैं चाहे आप अनरजिस्टर्ड हैं। तो थर्ड पार्टी आपके खिलाफ मुकदमा कर सकती है, आप थर्ड पार्टी के खिलाफ मुकदमा नहीं कर सकते, लेकिन arising out of the contract. Debtor से आप मुकदमा करके पैसा रिकवर नहीं कर सकते, लेकिन दो चार थप्पड़ मार गया आपके प्रमाइसिस पर आपको, या और एक्टिविटी कर गया, आप अनरजिस्टर्ड हैं तो मुकदमा हो जाएगा, क्योंकि वो चीज अदर देन कॉन्ट्रैक्ट होती है। फिर बात, no suit by the firm against third party, an unregistered firm can not file a suit against a third party to enforce any right arising out of the contract. If unregistered firm has sold some goods to a customer, it cannot file a suit against the customer for the recovery of the price of the good. On the other hand, if any unregistered firm has purchased some goods from a supplier, such supplier can file a suit against the firm for the recovery of the price of the goods. Purchaser, अगर आपने परचेज किया है तो supplier can file a suit against you, but if you sold some goods तो you can not file to recover the price of the goods against the debtor, but creditor can file against you. अरे एक वो चीज देखिएगा, लोगों को अगर आपको सीखना है, नंबर तो यहां तक भी मिल जाएंगे आपको। लो में आपको लैंग्वेज का फायदा उठाना होता है। अगर आपने मुक-, अगर आपने किसी को उधार माल बेच दिया, आप अनरजिस्टर्ड है, दिख क्या रहा है आपको, मुकदमा कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैं तब भी करवा दूंगा, दिमाग लगाइए, मैं तब भी मुकदमा करवा दूंगा अगर आपने गलती से उधार माल बेच दिया और बाद में आपका प्राइस नहीं दे रहा है वो, तो मुकदमा अभी भी हो जाएगा, और जबकि लो आपके सामने है। इन्होंने ये कहा है कि अनरजिस्टर्ड फर्म मुकदमा नहीं कर सकती। रजिस्ट्रेशन कब हो सकता है, पहले या बाद में, कभी भी। तो मुकदमा करने से पहले रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा।
मुकदमा बाद में कीजिएगा, रजिस्ट्रेशन पहले करा लीजिएगा। देखिए लिखा हुआ है मैंने, it may be noted that this disability can be removed by getting the firm registered before filing the. ये लॉ में ऐसे नहीं लिखा जाता, मैंने लिख दिया, ये तो मैंने अपना इंटरप्रिटेशन लिखा है जिससे आपको और अच्छे तरीके से मैं समझा सकूं कि लॉ में असंभव कुछ नहीं होता, आपको माइंड लगाना है। क्या अपराधी छूटते नहीं है? छूटते हैं, लेकिन वकील को माइंड लगाना होता है कि किस तरीके से कानूनी हद में रह के किस तरीके से मुझे अपराधी को बाहर निकालना है। एक वकील वही केस हार जाता है, दूसरा वकील वही केस जीते जाता है, सेम ग्राउंड पर। जितना माइंड लगाएंगे उतना पैसा आप कमा पाएंगे। तो पे लॉ का पेपर सिर्फ और सिर्फ आपको रट्टे मार के सोच लें पेपर पास करने के लिए पढ़ना है, कुछ नहीं होने वाला। मतलब चलिए यहां से निकल जाएंगे, इंटरमीडिएट में और केस स्टडी ज्यादा आ जाती हैं, मैं कह रहा हूं वहां से भी निकल गए आपके, लेकिन अल्टीमेटली एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने का फायदा तभी जब आप पैसा कमा पाए। वो सारी की सारी बात नॉलेज की रहती है। बच्चे बाद में ये बुरा भला कह सकते हैं कि कोर्स को सर इतनी मेहनत करके सीए भी बने हम करा, उतने अच्छा हम परफॉर्म नहीं कर पा रहे, उतनी अच्छी नौकरी नहीं लग पा रही, उतना अच्छा पैसा नहीं कमा पा रहे। अरे जब गलती तुम्हारी है, उसी कोर्स को करके दूसरा भी तो आदमी पैसा कमा रहा है। आप अपना एटीट्यूड जब तक चेंज नहीं करेंगे, बच्चे का एटीट्यूड ये रहता है, बस किसी बच्चे से पूछ लीजिए आप, बस फिलहाल उतना पढ़ा दीजिए जितना पास हो जाए। जब वो एटीट्यूड ही इतना है, आप पास होने में तो उतना चाहते हैं कि जितना आ, हम मतलब पढ़ने में तो उतना चाहते हैं जितना पास हो जाए। तो भगवान भी तो ये कह रहा है, ऊपर वाला भी तो ये कह रहा है कि तुम्हें उतना दूंगा जितने में तुम जीवन जी सको, मजे ना ले सको। रोटी तो सबको मिल जानी है, उसमें तो तुम चाहते हो अनलिमिटेड, और नंबरों में चाहते हो, नॉलेज में, पढ़ाई में चाहते हो बस उतना जितना मैं पास हो जाऊं। अर्निंग में चाहते हो कि मेरी करोड़ों रुपए की हो, फिर अर्निंग में भी तो ये चाहो कि जी बस उतना है जितना घर परिवार चल जाए, सुबह शाम की रोटी मिल जाए। समझ आ रही है बात आपके? बट I am saying ये वाली बात ऊपर क्यों लागू नहीं होती है बताइए मुझे, <clears throat> कि एक पार्टनर रजिस्टर्ड फर्म का दूसरे पार्टनर के खिलाफ मुकदमा नहीं कर सकता, तो वहां पे भी तो मुकदमा <coughs> मुकदमा करने से पहले रजिस्ट्रेशन संभव हो सकता है। ये वाली बात मैंने ऊपर क्यों नहीं लिखी, सोच के बताइए।
सर जब बीओसी मानेंगे नहीं तो
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, क्योंकि रजिस्ट्रेशन में तीनों के साइन होने जरूरी हैं, इस चीज के लिए भी उसी मानेंगे नहीं। लेकिन यहां पर क्योंकि पार्टनर के सिग्नेचर होने हैं तो सारी कॉमन कंसेंट बनेगी।
क्लियर? मतलब किसी भी थ्योरी को इस तरीके से पढ़ना है। इको भी अपने आप में बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है पैसा कमाने के लिए, लेकिन चलिए इको तो मैं मान लूँ कि फाउंडेशन स्टेज पर ही आगे नहीं है, लेकिन लो तो आगे हर बंदा आ, हर चीज में एक्सपर्टाइज नहीं हो सकता। सीए जो माना जाता है वो लो में और अकाउंट्स में, तो ये चीजें तो ऐसी हैं कि जो पैसा कमाने के लिए आपको यूज करनी है, उस लेवल पर अपनी नॉलेज को ले जाना है कि पेपर तो पास हो ही जाएगा, लेकिन नॉलेज ऐसी हो कि कहीं बैठे हो तो दूसरा आदमी अप्रिशिएट करे यार क्या बंदे में नॉलेज है। पैसा तो उससे कमाया जाता है, डिग्री से पैसा नहीं कमाया जाता। No claim, no right to claim set off in excess of 100। क्या मतलब है? देखिए सेट ऑफ क्या होता है, सपोज कीजिए एक फर्म है, ठीक है, अब एक एक्स है कोई बंदा, फर्म ने एक हजार रुपए का, रुपीज वन थाउजेंड का गुड्स सोल्ड किया, अनरजिस्टर्ड फर्म है आप, क्या है आप? अनरजिस्टर्ड फर्म है आप। Can this firm file issue against X to recover 1000? Answer no. X ने एक ट्रांजैक्शन और कर रखी है, एक्स ने 400 का लोन जो है फर्म को दे रखा है। अलग-अलग ट्रांजैक्शन है, फर्म ने एक्स को एक हजार रुपए का गुड्स सोल्ड कर रखा है और एक्स ने चार सौ रुपए का लोन दे रखा है फर्म को। Can X file sue against firm to recover 400? Answer yes, क्योंकि ये उस चीज में क्रेडिटर हो गया। इस वाली अमाउंट के लिए क्या हो गया? डेटर। इस वाली अमाउंट के लिए क्या हो गया? क्रेडिटर। आपने फाइनल अकाउंट में भी इलेवन ट्वेल्थ में खूब करा होगा कि एक आदमी है वो चार सौ रुपये ऐसे हैं कि जो डेटर में भी शामिल है क्रेडिटर में भी शामिल है। हम सेट ऑफ करने के लिए क्या कर देते हैं, बैलेंस शीट में डेटर में से भी चार सौ रुपये कम कर देते हैं और क्रेडिटर में से। ये करा नहीं करा, इसे कहते हैं सेट ऑफ। फर्म ये कह रही है, दरख्वास्त कर रही है कोर्ट से कि आप ऐसा कीजिए कि सेट ऑफ करवा दीजिए मेरे, जिससे मेरा नुकसान छह सौ रुपये का रह जाए। मतलब आप ये कह रहे हैं कि एक्स तो मुकदमा कर लेगा चार सौ रुपये का, मैं एक हजार रुपये का मुकदमा नहीं कर सकता क्योंकि एक ही पार्टी है, तो क्यों ना सेट ऑफ करवा लें हम, तो छह सौ का नुकसान रह जाएगा। लोग कहता नहीं, ये सेट ऑफ भी नहीं होगा, वो मुकदमा कर लेगा आपके ऊपर और आप मुकदमा नहीं कर सकते। सौ रुपए तक का सेट ऑफ संभव है, बहुत पुराना लो बना हुआ है, अब तो सौ रुपए कुछ होते ही नहीं। तो no right to claim set off in excess of hundred. An unregistered firm or any partner thereof cannot claim a set off if value exceeds 100 in proceeding instituted against the firm by third party to enforce a right arising from the contract. अगर वैल्यू सौ रुपए से ज्यादा है तो ये सेट ऑफ भी पॉसिबल नहीं है। अगर ये पचास रुपए होती तो सेट ऑफ हो जाता, यानी कि एक्स भी मुकदमा नहीं कर पाता। 99 रुपए भी होता, 100 भी होता एग्जैक्टली, तो भी एक्स फर्म के ऊपर मुकदमा नहीं कर पाता। अगर फर्म को भी लेने हैं, अगर सपोज को फर्म को नहीं लेने, एक क्रेडिटर है, केवल 100 रुपए ही क्रेडिटर को फर्म से लेने हैं, तो, तो मुकदमा हो जाएगा, उसे सेटअप थोड़ी को हो गया। लेकिन फर्म को भी लेने हैं और आपको भी लेने हैं, और वो आपको जो लेने हैं वो केवल 100 रुपए लेने हैं, तो ये सेट ऑफ हो जाएगा। जल्दी से बताइएगा सभी बच्चे, क्लियर है ये चीज? कोई डाउट, कोई परेशानी? तो चलिए आज हम लोग यहीं तक इसको समाप्त करते हैं। सभी लोग साथ के साथ इसे राइटिंग प्रैक्टिस भी करेंगे और लिख लिख के घर पर याद करेंगे। देखिए ये सब्जेक्ट, अ, मैं समझा तो यहाँ सकता हूँ, कई बार रिपीट भी करा दूंगा आपको चीज़ें, लेकिन जब तक आप घर पर उसकी राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करेंगे, पेपर से पहले आपको डर जरूर लगेगा। आप कभी भी सीए FOUNDATION के बच्चे से जो दे चुके हैं उनसे पूछिएगा, या जिनका रिजल्ट आ चुका होगा, 90% बच्चा लो में रहेगा, 10% ही बच्चा जो है वो किसी और चीज में रहता है, क्योंकि ये सब्जेक्टिव पेपर है। इको भी पेपर अगर सब्जेक्टिव होता तो वहां पे भी दिक्कत होती, लेकिन वो ऑब्जेक्टिव है तो वहां दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको केवल समझना है, 4 आंसर वहां पर हैं, तो वो बहुत इजी हो जाता है। यहां पर क्या है, आपको आता है लेकिन आप उसे वर्डिंग नहीं दे पाए, लिख नहीं पाए, तो भी तो नंबर नहीं मिलेंगे। यहां पर खाली आने के नंबर नहीं है, आपको जताने के नंबर हैं जो एग्जामिनर है कि आपको आता है। और वो जताएंगे कैसे? विद राइटिंग स्किल। अगर आपकी राइटिंग स्किल नहीं है तो कोई यूज नहीं है। अब वो धीरे धीरे करके डेवलप होती है। इलेवन ट्वेल्थ ग्रेजुएशन की तरह नहीं है कि कुछ भी लिखे आएंगे वो नंबर मिल जाएंगे आपको। तो आज यहीं तक रखते हैं। Thank you, thank you very much.